तो भाई साब आपने The Boys देखी है, अगर नहीं देखी है तो फिर Amazon Prime का सब्सक्रिप्शन खरीदो और जाके देख लो अगर पैसा आप लोगों के पास नहीं है तो फिर आप लोग इंटरनेट के यूज करो और कहीं से भी डाउनलोड करके देख लो यही दो चीज हो सकती है, तो आज मैं यह वीडियो बना रहा हूं कि The Boys आखर में है क्या, इसकी concept क्या है उसके बारे में बताने वाला हूं साथी में मैं यह भी आप लोगों को बताऊंगा कि Part 1, Part 2 और Part 3 में क्या दिखाया गया है और जिन लोगों ने अभी तक Part 1, Part 2 और Part 3 नहीं देखा है, तो फिर उन लोगों को भी यह पता चलेगा कि The Boys का concept कैसा है और हम लोगों को यह फिल्म क्यों देखनी चाहिए या फिर वेब सीरिस क्यों वाच करना चाहिए उससे पहले मैं हूँ विवेक और आप सभी का स्वागत है फिल्मी ऑक्सिजन में फिर से एक बार और चैनल को ज़रू सस्क्राइब कर लेना दोस्तों क्योंकि हमारा सस्क्राइबर अभी भी बहुत ज़्यादा कम है आपकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो The Boys के अंदर साथ सूपर हीरोस है और अगर आप The Marvels जैसी मूविस को देख चुके हो तो फिर आप लोगों को इस फिल्म के अंदर जो कोई भी सूपर पावर दिखाई जाएगी वो आप लोगों के लिए नया तो बिल्कुल भी नहीं होगा साथ में अगर ये सूपर हीरोस रियल लाइफ में होती तो फिर उनकी जिन्देगी कैसी होगी इस बारे में इसकी पूरी कॉंसेप्ट है और इसकी विल्लेन के अगर बात की जाए दोस्तो तो फिर ये इस विल्लेन के पास कोई भी सूपर पावर नहीं है मतलब कि कुछ भी नहीं है इसके पास फिर भी ये जो है इस साथ सूपर हीरोस के साथ कही पे भी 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 भीर जाता है और इसके अंदर इतना जादा दम है लेकिन ट्विस्ट तब आते है जब इन लोगों को पता चलता है कि इसके पास भी एक सूपर हीरो जैसा लर्का है और इसके पास दो तिन लोग और भी है जो कि इन सूपर हीरोस के द्वारा सताय गया है क्योंकि यह जो super heroes है न यह लोग super hero कम और superstar जादा लगते हैं क्यूंकि इन लोगों को photo खिचाना अच्छा लगता है limelight में रहना अच्छा लगता है और इन लोगों के पास जो भी super power है वो kriton तरीके से मतलब की इसको क्या कहते है दोस्तों हाँ जो भी है मतलब इन सब को lab में बनाया गया है किसी के पास laser वाला power है तो फिर किसी के पास flash जैसा दोरने की power है तो फिर किसी का हाथ जो है हतोरे जैसा है जैसे की थौर के पास था इसकी कहानी कुछ इस तरीके की है और last में मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि यह जो पूरी वेब सीरीज है इसके अंदर जो साथ सूपर हीरोस है वो लोग सूपर हीरो कम धीरे-धीरे सूपर विलेंस बनते जा रहे हैं और जो सूपर विलेंस है वो धीरे-धीरे सूपर हीरोस में कनभर्ट होते जा रहे हैं अभी देखने वाली बात इस वेब सीरिस के अंदर मतलब कि इस पार्ट फोर्ड के अंदर ये होगी कि कैसे धीरे धीरे ये सूपर विलन जो है सूपर हीरो बनते जा रहा है मतलब इस सूपर-philone का नाम है बुजर और इसके पास एक सूपर-हीरो वाली लरaison है। जिसके बज़े से बहुत साथे लोग काफी बार इनके बज़े से परेशान हो चुकए है। और लोग इनको जाधा पसंद भी नहीं करता है। वैसे मेरा opinion अगर आप लोगों नहीं यहां तक देखा है तो पिर चैनल को ज़रूर subscribe कर देना और अगले ईपीसोट को देखने के लिए भीचैनल को ज़रूर subscribe कर देना और मेरी बात अगर आप लोगों को यहां तक अच्छी लगे तो भी आप subscribe कर सकते हैं और अपना कमेंट हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर डाल सकते हैं, धन्यवाद बाद।